हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Deffence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि Navy SSR और AA के लिए जो नोटिफिकेशन आने वाले थे वो आ चुके हैं। आज आपके 26 अप्रैल हो गए, 26 अप्रैल में आपके नोटिफिकेशन आ चुके हैं और आपको इसको लास्ट डेट 30 अप्रैल तक आपको मैक्सिमम भर देने हैं, ठीक है। तो आइए इसके बारे में पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेते हैं। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देंगे कि आखिर इसमें कितने वैकेंसियाँ हैं और आपके कितने आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं, कितने एज क्वालिफिकेशन आपके एज होने चाहिए और साथ ही साथ ये एग्जामिनेशन ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन। और आपको यहाँ पे ये भी बताएंगे हम कि आपके कितने बच्चों के एडमिट कार्ड यहाँ पे आने वाले हैं। तो सारे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा और वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। आप लोग क्या करते हैं बच्चे, वीडियो को स्किप करके देखते हैं और फिर क्वेश्चंस पूछते हैं। तो आपको क्या करना है, इस बार प्लीज़ पूरा कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिए और फिर जब प्रॉब्लम आता है तब क्वेश्चंस पूछिएगा, ठीक है। नहीं तो ब-, अधिकतर बच्चों के वही क्वेश्चन होते हैं जो हम आपके वीडियो में बता चुके होते हैं। सो ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछिए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हालांकि इस बार एग्जामिनेशन पैटर्न भी कुछ चेंज किए गए हैं और बहुत सारे चेंजेस लाए हैं आपके कोविड नाइन्टीन के कारण, तो इन सभी को यहाँ पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो आइए अपने फर्स्ट पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं कि हमारा यहाँ पे जो पहला है आपके, जब भी आप लॉगिन कीजिएगा अब आप एप्लीकेशन को भरना स्टार्ट कर सकते हैं। कैसे एप्लीकेशन फॉर्म भरना है उसके लिए भी हम वीडियो डाल देंगे आपको। यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि कैसे कैसे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको बता दें कि जैसे ही आप लॉगिन कीजिएगा तो वहाँ पे आपको इस टाइप के पेज खुलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करंट अपॉर्चुनिटी में जाइएगा तो यहाँ पे आपको सब चीज़ इसके बारे में बताया जाएगा। करंट अपॉर्चुनिटी में आपका SSR और AA के लिए जो फॉर्म आया है उसमें आपको जाकर फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। कैसे करना है वो आपको बाद में बताएंगे, पहले यहाँ पे हम इन सभी चीज़ों के बारे में इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो SSR AA के लिए आपका यहाँ पे मेल आपका जेंडर होना चाहिए और यहाँ भी मेल जेंडर होना चाहिए, ठीक है। तो एज लिमिटेशन यहाँ पे लिखा गया है कि मिनिमम एक दो दो हज़ार एक से इकतीस सात दो हज़ार चार तक, और इसके लिए भी आपके SSR के लिए भी सेम ही है। हालांकि हम आगे भी एज लिमिटेशन अच्छे से बताएंगे, पहले इन सभी को देख लीजिए। क्वालिफिकेशन के बारे में कहा जा रहा है कि ट्वेल्थ साइंस होना चाहिए मिनिमम सिक्सटी मार्क्स से, फिजिक्स और मैथमेटिक्स, और आपके यहाँ पे साइंस होना चाहिए ट्वेल्थ में भी यहाँ पे SSR के लिए, और कितने 33 मार्क्स के लिए लगभग होना चाहिए, ठीक है। तो 33 मार्क्स तो सभी का रहता है, तभी तो आप पास हो ही रहेगा ना। तो ये आपका क्राइटेरिया कोई मायने नहीं रखता है। क्राइटेरिया SSR के AA के लिए मायने रखता है कि आपका 60 मार्क्स कम से कम चाहिए, ठीक है। और कितने बच्चों के एडमिट कार्ड आएंगे और किस बेसिस पे आएंगे, इन सभी को यहाँ पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो कंप्लीट लास्ट तक देखते रहिएगा, ठीक है। आइए यहाँ पे हम बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपके इंडियन Navy के द्वारा जो आपके नोटिफिकेशन आए हैं वो अगस्त 2021 batch के नाम से आए हैं नोटिफिकेशन। तो इनके लिए यहाँ पे आपके जो भी आपके नोटिफिकेशन है आप उसको ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड भी कर सकते हैं और यहाँ पे हम सारी चीज़ों को यहाँ पे आपको समझाते चल रहे हैं जो कि आपको भी जानने हैं, ठीक है। बाद में हम आपको कितने पेमेंट मिलते हैं, आपको कितने पे हैं, क्या क्या पर्क्स हैं, इन सभी के बारे में बताएंगे, वो सब चीज़ बाद में। लेकिन पहले हम उसके फॉर्म के बारे में तो अच्छे से समझ लें, ठीक है, तभी तो फॉर्म भर पाएंगे।
यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में बात करेंगे तो Navy के द्वारा कहना है कि आपके डबल ए के लिए 500 पोस्ट हैं और एसएसआर के लिए टू टू थाउजेंड वैकेंसीज को निकाला गया है अप्रोक्सीमेटली, यानी लगभग टोटल जो आपका है अगस्त 2021 batch के लिए 2500 वैकेंसीज का यहाँ पे टोटल फॉर्म निकाला गया है। बहुत कम वैकेंसी है, बहुत सारे बच्चों का टेंशन होगा, बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम होगा कि इतना कम वैकेंसी क्यों है। और सबसे बुरी बात यह है कि आपको दस हज़ार यानी टोटल दस हज़ार बच्चे को ही आपके एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है approximately ten thousand candidate will be called for written examination and physical fitness test, ठीक है। The cut off marks for appearing written examination may be varies from state to state. ये जो आपका कट ऑफ मार्क्स होगा वो स्टेट वाइज वेरी करेगा, ठीक है। और सबसे बुरी बात यहाँ पे यही है कि आपके दस हज़ार बच्चों को ही सिर्फ आपके एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा और वो किस बेसिस पे होगा, वो आपके टेन प्लस टू के मार्क्स के बेसिस पे आपको वहाँ पे ऐसा डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। और जिनको जिनको बुलाया जाएगा, जिनका जिनका कॉल लेटर आएगा या तो कहें एडमिट कार्ड आएगा, उनको इन्फॉर्म किया जाएगा, ठीक है। तो सबसे दुख की बात यही है कि दस हज़ार बच्चे को ही सिर्फ आपको रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जा रहा है, ठीक है। पच्चीस सौ टोटल वैकेंसीज है यहाँ पे। यहाँ पे बात करने वाले हैं नेक्स्ट हम आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन से बात करते हैं तो आपका डबल ए के लिए वैसे कि हमने एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता चुके हैं, लेकिन यहाँ पे फिर से बता दें कि डबल ए के लिए आपको टेन प्लस टू में सिक्सटी मार्क्स होने चाहिए और आपके मैथ फिजिक्स आपका सब्जेक्ट होना चाहिए और साथ ही साथ केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस इनमें से कोई एक सब्जेक्ट होना बिल्कुल ज़रूरी है, ठीक है। डबल ए के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आपको मैथ फिजिक्स के साथ साथ केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस में से कोई एक सब्जेक्ट होना जरूरी है। एसएसआर के लिए ten plus two examination pass होना चाहिए मैथ फिजिक्स में, ठीक है, मैथ फिजिक्स में और आपके केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस में से कुछ एक सब्जेक्ट यहाँ पे भी होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई स्पेसिफिक मार्क्स नहीं लिखा गया है कि हाँ इतना कम से कम मार्क्स चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपली पास होना चाहिए, ठीक है। चलिए एज की बात करते हैं। यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट बात है कि एज की बात करते हैं तो आपका जो एज लिमिट होगा वो जीरो वन यानी एक फरवरी से लेके एक फरवरी 2001 से लेके कितना बच्चे आपका इकतीस जुलाई कितना 2004 तक होना चाहिए, ठीक है। ठीक है बच्चे, चलिए थोड़ा सा आवाज़ आ रहा होगा इस कारण से सॉरी। तो जो आपका एज लिमिट होना चाहिए वो एक फरवरी 2001 से लेकर 31 जुलाई 2004 के बीच में आपका होना चाहिए। अगर इनके एज लिमिट के बीच में आपका एज है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल बिल्कुल हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे लिखा गया बोथ डेट इंक्लूसिव, यानी अगर आपको इस डेट को भी पड़ता है आपका डेट ऑफ बर्थ, इस डेट को भी पर्टिकुलर, तो अभी आप फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछेगा कि सर हमारा डेट अगर वन फरवरी दो हज़ार एक को रहे या फिर इकतीस जुलाई दो हज़ार चार को रहे तब हम फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल आप भर सकते हैं, ठीक है। आइए, तो ये थे आपके आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपके एज क्राइटेरिया, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ अब बात करने वाले हैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पे। अब यहाँ से स्टार्ट होने वाले हैं, आपके सारे डाउट बिल्कुल यहाँ पे क्लियर होंगे।
देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में कि जो आपका due to COVID nineteen pandemic and exceptional is being made और in the public interest wherein approximately ten thousand candidate will be called for the written examination and PFT। कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन के कारण हम दस हज़ार बच्चों को ही आपके रिटन एग्जामिनेशन और पीएफटी के लिए बुला रहे हैं। देखिए हालांकि नेक्स्ट आने वाले वैकेंसीज में ऐसा नहीं रहेगा। आने वाले वैकेंसीज में जो पहले की तरह होता था, सभी बच्चों का कॉल लेटर जिस तरह से आता था वो आता, वो आएगा और वैकेंसीज का भी बढ़ाया जाएगा शायद हो सके तो, और आपके नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को भी ज़्यादा बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इस कारण से आपको टेंशन नहीं लेना है। कोविड नाइन्टीन को देखते हुए इन सभी चीज़ों को आपको क्राइटेरिया को फॉलो किया गया है ताकि बच्चे सुरक्षित भी रहें और आपका एग्जामिनेशन भी अच्छे से हेल्ड हो। देखिए आप अगर अच्छे से रहते हैं तभी आपको एग्जामिनेशन देना या फिर आपको एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना मायने रखता है। आप अगर खुद अच्छे नहीं हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है, एग्जामिनेशन आप पास आउट भी हो जाते हैं या फिर आप एग्जामिनेशन देने भी चले जाते हैं तो कोई मायने नहीं, नहीं रखता है। इस कारण से इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर ऐसा किया गया है। बहुत सारी चीज़ के वैकेंसीज और भी निकलते हैं, आप सभी को भरते चलिए, ठीक है। आपके शौक होंगे, मानते हैं हम Navy में जाने के लिए, सो इस बार भी मौका है, आप जा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा चांसेस कम है, ठीक है। आपके नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ही कम है और वैकेंसीज भी कम है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये दिया गया है। और नेक्स्ट कहा जा रहा है कि the shortlisted of the candidate for the written examination and PFT will be undertaken on the basis of percentage of qualifying examination ten plus two examination. यानी आपको जो टेन प्लस टू एग्जामिनेशन में जो भी आपके मार्क्स होंगे उनके बेसिस पे आपके रिटन एग्जामिनेशन और पीएफटी का जो आपका एडमिट कार्ड आएगा, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे टेन थाउजेंड के लिए उनको बताया जाएगा, ठीक है, उनको भेजा जाएगा, ठीक है, टेन प्लस टू मार्क्स के बेसिस पे, ठीक है। नेक्स्ट कहा नेक्स्ट कहा जा रहा है कि the cut off marks will be may vary from state wise vacancies has been allotted in the state wise manner. आपको स्टेट वाइज मैनर में वैकेंसीज को अलॉटेड किया गया है और मतलब हर एक वैकेंसीज के हर एक स्टेट के अलग अलग वैकेंसीज होंगे, ठीक है, और उसी के अनुसार आपका कट ऑफ भी आपको दिया जाएगा, समझ रहे। नेक्स्ट आपका रिटन टेस्ट के बारे में क्या हम समझेंगे कि रिटन टेस्ट यहीं पे आपको क्लियर हो जाता है कि आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा या फिर ऑफलाइन। फॉर्म ऑफलाइन भरा, सॉरी फॉर्म ऑनलाइन भराएगा लेकिन एग्जामिनेशन ऑनलाइन ऑफलाइन होगा। वो देखिए कैसे कहा जा रहा है कि रिटन टेस्ट में the examination paper will bilingual Hindi English, यानी पहले की तरह आपका जो एग्जामिनेशन पेपर होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिए जाएंगे। और क्वेश्चन पेपर जो होता है वो फोर सेक्शन में कंप्राइजेज होता है, यानी फोर सेक्शन वो कंसिस्ट करता है, जिसमें कि पहला सेक्शन इंग्लिश होता है, साइंस होता है, मैथमेटिक्स होता है और जनरल नॉलेज होता है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि the standard of the question paper of ten plus two level and the syllabus for the examination is available on the website Indian Navy. देखिए कहा जा रहा है कि आपका जो सिलेबस होगा वो टेन प्लस टू के लेवल पे होगा और सिलेबस जो चाहिए आपको तो वो आप joinindiannavy dot G O V dot in पे आप सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं। और वैसे कि हमने सभी सिलेबस को आपको दिया है। और बच्चे आपको बता दें हमने न्यू बैच भी स्टार्ट किया है, न्यू बैच आपका वो चल रहा है। हमने अभी तक दो तीन चैप्टर को अभी तक कंप्लीट किया है, लगभग दस आपके प्रैक्टिस सेट्स हमने दे दिए हैं, आप जाकर उन्हें देखें। आपको अगर अच्छा लग रहा है तो आप उसे बिल्कुल देखें और आगे भी आपको उसी तरह से आपको सारे चैप्टर्स कवर करवाए जाएंगे। आप जल्दी से जल्दी रिस्पॉन्स करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे बात हो गई नेक्स्ट बात हो गया duration of examination will be one hour, एक घंटा का आपका एग्जामिनेशन होगा, जैसे कि आपको पता है कितना एक घंटा का एग्जामिनेशन आपको लिया जाएगा। नेक्स्ट कहा जा रहा है कि all candidate appearing for written examination would be subjected to PFT on the same day. देखिए यहाँ पे चेंजेज आए हैं, यहाँ पे चेंजेज आपके आए हैं, बिल्कुल यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, यहाँ पे आपको बिल्कुल दिख रहे हैं चेंजेस में क्या दिख रहे हैं यहाँ पे आपको कि जो आपका एग्जामिनेशन होगा all candidate are appearing for written examination, जो भी कैंडिडेट आपके रिटन एग्जामिनेशन के लिए अपीयर हुए होंगे उनका जो पीएफटी होगा वो सेम डे होगा, ठीक है। हालांकि पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन यहाँ पे सेम डे पीएफटी करवाया जा रहा है, ठीक है, सेम डे पीएफटी करवाया जा रहा है, तो ये चेंजेज आया है। जैसा कि पहले जैसे होता था एग्जामिनेशन लेने के बाद में पीएफटी होता था, लेकिन यहाँ पे सेम डे पीएफटी हो रहा है, ठीक है। तो इस कारण से हमें ये भी पता चलता है कि आपका जो एग्जामिनेशन होगा वो आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। आपको जाकर वहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है, आपको वहाँ पे जाकर देना पड़ेगा, तभी वहाँ पे आपका पीएफटी भी करवाया जाएगा, समझ रहे हैं आप। चलिए ये आपके रिटन एग्जामिनेशन के सारे प्रोसीजर हो गए। और पीएफटी में क्या क्या करने होंगे उनके बारे में थोड़ा सा समझ ले कि पीएफटी में जो होता है फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आपका qualification in physical fitness test is mandatory for selection. Selection के लिए फिजिकल फिटनेस टेस्ट में क्वालिफाई होना मैंडेटरी है, जिसमें कि आपको 1.6 किलोमीटर रन का कंप्लीट करवाना पड़ेगा, कंप्लीट करना पड़ेगा सात मिनट में, यानी सात मिनट में 1.6 किलोमीटर आपको दौड़ना पड़ेगा और 20 आपके स्क्वाट्स होंगे यानी उठक बैठक, और 10 आपको पुशअप्स मारना पड़ेगा, ठीक है। और आपको यदि candidate undergoing PFT will be do as their own risk, आपको ओन रिस्क पे खुद पे करना पड़ेगा। आप अगर आपको पीएफटी के दौरान कुछ भी होता है तो आपके Navy इनके लिए कोई जिम्मेवार नहीं होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा बात करने वाले हैं कि आपका मेरिट लिस्ट होगा डबल ए और एस एस आर के लिए वो प्रिपेयर होगा on the performance of written examination subjected to qualifying physical fitness test, ठीक है। आपका जो रिटन एग्जामिनेशन होगा आपका उसके बेसिस पे ये आपका क्या होगा, आपका जो मेरिट लिस्ट होगा वो आपको दिया जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि डबल ए के लिए, डबल ए के लिए जो बच्चे आपके मेरिट लिस्ट में जाएंगे, मेरिट लिस्ट में आएंगे जो बच्चे आपके पीएफटी के बाद और रिटन एग्जामिनेशन के बाद, वो 600 कैंडिडेट को मेरिट लिस्ट में लिया जाएगा और आपके एसएसआर में 2500 कैंडिडेट को मेरिट लिस्ट में लिया जाएगा, ठीक है। हालांकि आपके डबल ए के लिए जैसा कि आपको पता है, हमने आपको बताया है कि डबल ए के लिए जो सीट्स हैं, नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कितने हैं, डबल ए के लिए नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पे दिए गए हैं फाइव हंड्रेड सीट्स हैं और आपके एसएसआर के लिए कितने टू थाउजेंड सीट्स हैं। तो डबल ए के लिए आपके डबल ए के लिए आपके कितने हैं बच्चे यहाँ पे लिख देते हैं हम फाइव हंड्रेड सीट्स है, समझिएगा बातों को, ठीक है। डबल ए के लिए फाइव हंड्रेड सीट्स है और आपके एस एस आर के लिए कितना है, एस एस आर के लिए आपके two thousand seats, two thousand seats है। तो पच्चीस सौ कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया जाएगा और यहाँ पे सिक्स हंड्रेड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। और इसमें से जो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन में बुलाया जाएगा वो कहाँ पे आपका I N S Chilka में बुलाया जाएगा मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए, फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। और यहाँ पे कुछ बच्चों को छांटा जाएगा, जैसे आपका सौ बच्चे यहाँ से निकलेंगे और आपके फाइव हंड्रेड बच्चे यहाँ से निकलेंगे, यानी टोटल सिक्स हंड्रेड बच्चे यहाँ से भी आपके आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो इस कारण से ऐसा बोला जा रहा है, ये सभी आपके इनके टोटल सिलेक्शन प्रोसेस के क्राइटेरिया है, ठीक है। नीचे कहा जा रहा है कि the cut off marks for issue call up letter for final enrolment medical examination at INS Chilka may be may vary from state to state for SSR entry. SSR entry वालों के लिए स्टेट वाइज स्टेट वाइज आपके क्या होंगे, आपके फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन क्या होंगे, आपके वेरी करेंगे, ठीक है। कॉल लेटर कहा जा रहा है कि the cut off marks for issue of call letter up to final examination enrolment medical exam, मतलब जो आपके लास्ट में जो मेडिकल मेरिट लिस्ट निकलेंगे उसके सभी के कट ऑफ क्या होंगे, अलग अलग स्टेट वाइज क्या होंगे, वो वेरी करते चलेंगे, ठीक है। तो इसके लिए ये इशू नहीं है, ये तो आपका उनका सिलेक्शन का प्रोसेस है, आप समझ सकते हैं। जैसा कि आपका खुद से मार्क्स आएंगे और आपका जैसा आपका वहाँ परफॉर्मेंस रहेगा उसके अनुसार आपका यहाँ पे लिया जाएगा, ठीक है। जो भी कट ऑफ आएंगे उसके अनुसार आपको वहाँ पे उस क्राइटेरिया को फुलफिल करना पड़ेगा, उस कट ऑफ को फुलफिल करना पड़ेगा, तब आपके वहाँ पे I N S Chilka में आप जाएंगे मेडिकल एग्जामिनेशन देने के लिए। तो ये सारे प्रोसेस थे, आपके सारे कंडीशंस थे किस प्रकार से लिए जाएंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि जो आपका यहाँ पे सेम डे के एग्जामिनेशन होने के कारण आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन होने का चांसेस है, ठीक है। और साथ ही साथ आपके सारे आपके जो पैटर्न हो गए वो सब हमने सिखा दिया, आपको सभी चीज़ बता दिया हमने। यहाँ पे आपको दिखा सकते हैं कि एलिजिबिलिटी हमने बता दिया है, एज क्राइटेरिया भी हमने बता दिया है, ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा ये भी हमने आपको समझा दिया है, Examination Pattern Change है ये भी हमने आपको बताया, टोटल पच्चीस सौ वैकेंसीज है, हमने ये सब चीज़ आपको क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो जितने भी हमने थंबनेल पे लिखा था वो सारे चीज़ आपके क्लियर हो चुके हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि हमने कुछ भी लिख दिया है थंबनेल पे और समझाया कुछ भी है, तो सारे चीज़ यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं बच्चे। तो बस आपको पढ़ाई करना है, हमने न्यू बैच स्टार्ट कर दिया है तो आप उसको जाकर जरूर देखिए, आपको सारा चीज़ समझ में आएंगे। कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप हमें बताइएगा, जितना ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता है उतना जल्दी से जल्दी सिलेबस कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बच्चे इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आपके ये थे आपके Navy SSR और डबल ए के लिए वैकेंसीज के अपडेट्स, ठीक है। आने वाले समय में आपको कितने पेमेंट मिलते हैं, क्या क्या मिलते हैं, सारा चीज़ के बारे में, कैसे फॉर्म अप्लाई करें, इन सभी के बारे में यहाँ पे हम बताएंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चे इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।